घिल्जुट. इटेंडेंड झालो सब्सक्राइब जाननी माले कॉंसिटिव वर्प्स क्या होती है खिव्ठotic хорошо स्टार्ट कर्टेंड कि हम ट्रांसिटिव के साद्ट देज्ट मेंने आपको पहले भी बताया था ट्रांसिटिव का मतलब होता सकर्म नाम से मैं यह पता चल रहा है कि जिसमें कर्म कर्म का क्या मतलब होता है ऑबचेक्ट मैं एक्जाम्बल से आपको इसका मतलब पताती हूं जैसे मैंने लिखा I eat चपाती ठीक है? मैं अब से पूछ हूँ नहीं वर्व क्या है तो आप बोलेंगे वर्व है मेरा इट ठीक है? और मैं क्या खाती हूँ? इसका जवाब मुझे किस्से मिल रहा है? तो जवाब मुझे मिलेगा चपाती तो यानि वर्व का प्रभाव डरेक्टी मेरा जिसके उपर पढ़ रहा है वो मेरा अब्जेक्ट या फिर कर्म कहलाता है ठीक है? तो यहाँ पर चपाती क्या होगा? अब्जेक्ट या हिंदी में इसकों कहला कर्म तो इस तरह की वर्व जिसके साथ कर्म का होना मस्ट है तो उसकों क्या बोलेंगे? ट्रांसिटिव वर्व जैसे आई चपाती आई राइट ऐसे, आई राइट पोएम ठीक है? बलकि कुछ ऐसी वर्व भी होती है जिसके साथ कर्म नहीं होता है जैसे मैंने बोला आई स्माइल आप से कोशन पूछ हूँ मैं क्या स्माइल करती हूँ तो कोई सेंस नहीं बने लोजिकली कोई मतलब बननी रहा है या इस तरह की वर्व अपने आप में कम्प्लीट है, उनको किस अबजेक्ट या करन की आप शकता नहीं है ऐसी वर्व को उन बोलतें — ईसरे इस है उनको किसे आप का लोचे?. और मैं किसे का जवाब करने रहा है तो वो पतर है या किसले की मतलब बनने Zusammen बड़ इस फ्लाइब इसका meaning क्या हुआ पक्षी उड़ रहा है sentence मेरे complete है क्या मुझे किसी object की ज़रूरत है नहीं है क्योंकि अपने आपने complete sense दे रहा है कि पक्षी उड़ रहा है ठीक है लेकिन अगर मैं लिखती हूँ I am flying इसका क्या मतलब हुआ कि मैं उड़ रही हूँ क्या ये sentence ठीक है मैं उड़ रही हूँ ये मैं उड़ा रही हूँ मैं क्या कहना चाहरे हूँ तो बिना object के ये sentence पिर incomplete, logically, incorrect sense नहीं बढ़ रही है तो अगर मैं लिखोगी I am flying kite अब इसकी sense ठीक है कि मैं एक पतंग उड़ा रही हूँ ठीक है यानि अगर मैं सिर्फ I am flying लिखती हूँ तो logically, sense wise ए गलत हो जाता है इस verb के साथ मुझे क्या लगाना पड़ेगा अगर मैं I am flying लिख रही हूँ तो मुझे क्या लगाना पड़ेगा एक object लगाना ही पड़ेगा तो इस तरह की verb जहां पे object must होता है यहां मुझे object की जरुवत नहीं है अपने आप में complete sentence है तो यहां मुझे object की जरुवत नहीं है और एक पैचान और बताते हूँ हम कैसे पता लगाएंगे आप हिंदी में उसकी sentence बनाना और अपने आप से question करना क्या या किसी अगर आपको sentence में क्या या किसी का जवाब मिल जाता है इसका मतलब वो verb भी transitive है जैसे मैंने लिखा I eat chapati मैंने पुछा मैं क्या खाती हूँ मैंने question क्या किया मैं क्या खाती हूँ मुझे क्या जवाब मिला chapati ठीक है इसका मतलब chapati यहां पे मेरा क्या है object तो वर्ब क्या हो गए मेरी transitive हो गए मैंने लिखा I am flying kite उड़ती तो नहीं मैं उड़ाती हूँ तो question क्या खाती हूँ मैं किसे उड़ाती हूँ क्या उड़ाती हूँ मुझे से का जवाब क्या मिलेगा kite यानि मेरे क्या हो किसे का जवाब मुझे मिल रहा है तो इस तरह की words मेरी सकरवक यानि की transitive verbs होती है ठीक है और जिसमें मुझे किसे object की जवरत नहीं है that is intransitive verb ठीक है आईए कुछ होरे example से transitive और intransitive verb की difference को समझते हैं अगर मैं लिखती हूँ please bring coffee मैंने क्या बुला please bring coffee ठीक है यानि sense क्या बन रही है मैं क्या बोल रहे हूँ कि coffee लेके आओ please coffee लेके आओ लिखेंगे अगर मैं बोलते please bring क्या इस sentence की कोई sense बन रहे है please लाओ क्या लाओ किसे लाओ कोई जवाब मुझे नहीं मिल रहा है कोई sense sentence की नहीं बन रही है तो इस तरह की sentences मेरे क्या हो जाएंगे अकर्मक यानि की intransitive हो जाएंगे ठीक है मैंने बोला लीला convey the message यानि लीला ने अपना message आगे पास किया लीला ने सीधा बोलती हूँ मुझे क्या लगाना पड़ेगा एक object लगाना ही पड़ेगा तो इस तरह की बाब मेरी क्या हो जाएगी ट्रांसिटिफ हो जाएगी यानि उसके साथ object must है एक और example मैंने लिखा the lady carry अगर मैं बोलते तो lady carry lady उठाती है ले जाती है क्या ले जाती है किसे ले जाती है कोई sense नहीं बन रही है न इसका मतलब ये incomplete sentence है बिना object के लेकिन गर मैं बोलूँगी the lady carry water to her village यानि water use करने के बाद मेरा sentence complete है object इस sentence में है तो इस sentence मेरा complete होगा तो इस तरह की verb के साथ मुझे object लगाना पड़ेगा तो यानि ये transitive verb है यानि इसमें object या कर्म होना ही चाहिए otherwise ये complete sense नहीं देगा ठीक है मैंने लिखा दे jump correct है भई उनने इना jump किया वो कूदे correct है क्या मुझे कोई object की जरूवत है नहीं है वो automatically complete sense दे रहा है बिना object के भी तो इस तरह की verbs मेरी होते intransitive यानि जिसमें मुझे किसी object की जरूवत नहीं है कुछ और example लेते है she sang उसने गाया ठीक है she sang a song then it makes a complete sense है ना अगर मैं लिखती हूँ he smiles क्या मुझे किसी object की जरूवत है वो क्या smile करता है वो किसे smile करता है कोई sense नहीं बनेगी यानि बिना object के ही ये sentence मेरा ये verb मेरी complete sense दे रही है he smiles वो हसता है क्या हसता है किसे हसता है मुझे किसी object की जरूवत नहीं है यानि इस तरह की verbs मेरी होती है intransitive verbs जिसको किसी object की जरूवत नहीं है वो अपने आप में ही एक complete sense देते है a light was shining light चमक रही थी अपने आप में complete sense दे रहा है क्या मुझे जरूँ थे कोई object लगाने की light was shining it is automatically giving a proper sense यानि मुझे किसी object की जरूवत नहीं है light was shining ये अपने आप में complete sense दे रहा है तो ये verb मेरी क्या हो जाएगी intrasitive verb हो जाएगी I hope आप सबको यहां तक clear है आगे आने वाली वीडियो में qualitative verbs discuss करने वाली हूँ have, make or get हमाले साथ जुड़े रहे चैनल को like करे, subscribe करे और share करे Thank you